मुक्तार अंसारी की मौत के बाद उसके जनाजे में देखा हमने किया अगर किस तरीके से हजारों की तादात में वहां पर भीर पहुच गई इतना ही नहीं जनाजे में पुलिस कर्मी लगातार वहाँ पर लोगों को समझाते रहें कि आप इस तरीके की धक्का मुक्की मत कीजिए धार 1-44 का उलंगन होता हुआ वहाँ पर नजर आया पुलिस कर्मी लगातार माइक से लोगों से इस बात की गुजारिश कर रहे थे कि आप शान्ती बनाए रखे सबसे पहले आपको सुनाते हैं कि आखिर अफजाल अंसारी डियम और अस्पी से बहस करते हुए क्या कुछ कह रहे हैं सुनिए मैं जिला नमाचरा अतिकारी मुछ भी होगोओ hij जहां के भी कोई मट्भी देना चाहेगा वो देगा इसकी कोई परमिशन दुनिया में कोई नहीं लेता नहीं लेगा तो और कि सिके मट्वी जनाज़े के लिए तो आपने सुना अफजाल अंसारी किस तरीके से डीम और इस पी से बहस करा है दरसल ये पूरा मामला शुरू हुआ जब वहाँ पर धार 144 लगाए गई थी और अचानक वहाँ पर इतनी जादा भीड़े कटा हो गई अफजाल अंसारी को लगाता डीम ये बात समझाती रही कि इस तरीके से यहाँ पर धार 144 लागू है लोगों को आप खुद मना कीजिए परिवार होने के नाते कि लोग जो है वहाँ पर मिट्टी डालने के लिए ना पहुचे लेकिन बावजुद इसके अफजाल अंसारी डीम की बात मानने की बजाए वो लगातार इस बात को लेकर बहस करने लगे और कहने लगे कि मिट्टी डालने से कोई कानून नहीं रोक सकता है डीम बार बार उन्हें ये बात समझाती रही कि धार 144 लागू है आप इस तरीके से नहीं कर सकते हैं यह कानून का इलंगन है बावजुद इसके अफजाल अंसारी बार बार यह कहते रहे क देखिए हम जो है या जो लोग यहाँ पर पहुचे हैं वो मुक्तार अंसारी को मिट्टी डालने के लिए पहुचे और कोई भी कानून जो है इसके इजाज़त नहीं देता है कि आप जो है किसी को मिट्टी डालने के लिए रोक सके हाला कि इसके बाद बावजुद इसके आडीम ने कहा कि देखे आपके उपर कानूनी कारवाई होगी अफजाल अंसारी ने कहा कि देख लेते हैं लेकिन इन सब के बीच में आप यह समझ वे कि धार 144 लागों होने के बावजूद मुकतार अंसारी के जनाजे में जो हजारों की तादात में वहाँ पर लोग पहुचे थे लेकिन हर कोई सोच रहा था कि शायद मुकतार अंसारी की पत्नी अफशा अंसारी जो है वो भी वहाँ पर पहुचेंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ खाला कि उनके चोटे बेटे जो है वो फिलाल जेल में बंद है उन्होंने पेरोल के लिए ज़रूर एप्लाई किया था सुप्रीम कोर्ट से लेकर हाइट कोर्ट तक में लेकिन बावजुद इसके वो अपने पता के अंतिम सफर में शामिल नहीं हो पाए कर दो